हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी होस्ट अलका और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। और NEXT9NEWS में मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूं शो बॉलीवुड बज़। बॉलीवुड बज़ में हम बात करते हैं उन खबरों के बारे में जिन्होंने शो बिज में बज़ क्रिएट कर रखा है। वेल, हाल फिलहाल की बात करें तो ऐश्वर्या राय बच्चन और abhishek bachchan की फिल्मों को लेकर गॉसिप का बाजार गर्म है। जी हां, जहां एक तरफ ऐश्वर्या की फिल्म फन्ने खान को लेकर चर्चाएं हैं तो दूसरी तरफ आप सभी को बता दें चर्चाएं हैं abhishek bachchan की फिल्म मनमर्जिया को लेकर। लेकिन जरा सोचिए, जहां अभिषेक इतने लंबे कमबैक के बाद फिल्म मनमर्जिया से वापसी कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है इस कमबैक फिल्म का सबको बेसब्री से इंतजार है। लेकिन इसी के साथ आपको बता दें कि अभिषेक की छोड़ी हुई फिल्म पलटन कैसे उनकी फिल्म मनमर्जिया पर भारी पड़ रही है। जी हां, बर्बाद करियर के बाद जब abhishek bachchan फिर से रफ्तार पकड़ने वाले हैं, लेकिन पलटन जिन्होंने उस फिल्म के लिए मना कर दिया था जेपी दत्ता की फिल्म पलटन के लिए, अब वही फिल्म अभिषेक की कमबैक फिल्म मनमर्जिया पर भारी पड़ने वाली है। वेल, वो फिलहाल किस तरह से, वो हम आपको रिपोर्ट के जरिए बताएंगे और साथ ही साथ बताएंगे उन खबरों के बारे में कि आखिरकार बॉलीवुड में किन खबरों ने बज़ क्रिएट कर रखा है। तो नजर डालिए रिपोर्ट पर।
बॉलीवुड के जूनियर बच्चन abhishek bachchan अपने बर्बाद करियर को ऑन ट्रैक लाने के लिए जी जान से कोशिशों में लगे हैं। वेल, अब अपनी कमबैक फिल्म मनमर्जिया ने उनके लिए मुश्किलें खड़ी कर दी हैं और इसका कनेक्शन जुड़ा है जेपी दत्ता की फिल्म पलटन से। दरअसल अभिषेक ने लास्ट मोमेंट पर पलटन को छोड़ दिया था और उन्होंने मनमर्जिया साइन कर लिया था और दोनों ही फिल्म 7 सितंबर को क्लैश करने वाली है। साल 2000 में अभिषेक ने जेपी दत्ता की फिल्म रिफ्यूजी से ही बॉलीवुड डेब्यू किया था। अब ऐसे में तो अभिषेक सोच में पड़ जाएंगे कि मीडिया में इस सवाल का जवाब कैसे देंगे कि वो उन्हें मौका देने वाले मेकर की फिल्म के साथ टक्कर कर रहे हैं। और तो और जबकि जेपी दत्ता ने उन्हें फिल्म पलटन ऑफर की थी, लेकिन लास्ट मोमेंट पर उन्होंने जेपी दत्ता की फिल्म पलटन से हाथ पीछे खींच लिया था। वेल, इसके पीछे का रीजन क्या है वो अभी तक सामने नहीं आया है। वेल, देखना होगा कि ये क्लैश क्या क्या कमाल दिखाता है। बॉलीवुड की beauty queen Aishwarya Rai Bachchan is all set to be seen as a glamorous singer. जी हाँ, अतुल मांजरेकर की डायरेक्टर डेब्यू में वो एक सिंगर के रूप में नजर आएंगी। वेल, ऐश्वर्या जो कि साल 2016 के बाद अब फन्ने खान में नजर आएंगी, लेकिन ऐश्वर्या की मुश्किलें अब आगे बढ़ चुकी हैं क्योंकि उनका कैरेक्टर खुद डायरेक्टर ने लीक कर दिया है। बता दें कि अतुल ने ऐश्वर्या के कैरेक्टर को खुद ही लीक करते हुए कहा कि ऐश्वर्या एक पॉपुलर पॉप सिंगर के रूप में नजर आएंगी जो कि यंगस्टर्स के बीच काफी पॉपुलर है। बता दें कि ऐश्वर्या जो कि एक सिंगर डांसर के रूप में नजर आएंगी जो कि ग्लोबली स्टेज परफॉर्म करता है। मांजरेकर ने यह भी कहा कि हम फिल्म को हद से ज्यादा रियल दिखाने की कोशिश में लगे हुए हैं। वेल, बता दें कि ए दिल है मुश्किल के बाद अब ऐश्वर्या फिल्म फन्ने खान में नजर आने वाली हैं। देखना होगा उनकी ये फिल्म कितना कमाल करती है।
बॉलीवुड फिल्मों की बात करें तो हर साल हजारों फिल्में बनती हैं जिनकी रिलीज पर सेंसर बोर्ड रोक लगा देता है। वहीं हॉलीवुड की कई ऐसी फिल्में हैं जिन पर सेंसर ने भारत में रोक लगाई है। उनमें से एक थी 50 शेड्स ऑफ ग्रे की सीरीज। बता दें कि अब ये फिल्म बॉलीवुड में एक म्यूजिक वीडियो के तौर पर बनने वाली है। जी हाँ, director Anubhav Sinha series 50 shades of grey पर काम कर रहे हैं। इस फिल्म में वो 5 म्यूजिक वीडियो की सीरीज बनाएंगे। पहली 2 म्यूजिक वीडियो में Jannat fame actress Sonal Chauhan female lead में होंगी। वहीं बता दें कि फिल्म में उनके अपोजिट इमरान हाशमी थे। सोनल फिलहाल महेश मांजरेकर की पीरियड ड्रामा कर रही हैं। बाकी 3 वीडियो में अमायरा दस्तूर मुख्य भूमिका में होंगे, उनके अपोजिट इमरान हाशमी होंगे। अनुभव सिन्हा ने अपने इंटरव्यू में कहा है कि लोगों ने आज के टाइम के प्यार को गलत समझ लिया है। मुझे उम्मीद है कि लोग वीडियोस के जरिए प्यार के अलग अलग शेड्स को समझेंगे।
बॉलीवुड की बेबी डॉल सनी लियोन इन दिनों तमिल फिल्म वीरहम देवी और स्प्लिट्सविला 11 की शूटिंग कर रही हैं। बता दें कि सनी की इस फिल्म के लिए फैंस काफ़ी एक्साइटेड हैं क्योंकि सनी इस फिल्म में एक अलग ही किरदार में नजर आने वाली हैं। लेकिन इसके साथ ही आपको बता दें कि सनी के फैंस के लिए एक बुरी खबर है। बता दें कि सनी स्प्लिट्सविला की शूटिंग के लिए रामनगर पहुंची थी। यहां उनकी तबीयत अचानक खराब हो गई और उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया। शूटिंग के दौरान सनी के पेट में तेज दर्द उठा था। इसके बाद उन्हें तुरंत ही एक प्राइवेट हॉस्पिटल में ले जाया गया, जहां पर उन्हें एडमिट कराया गया। फिर यहां पर सनी का अल्ट्रासाउंड किया गया, जिसके बाद सनी को वापस भेज दिया गया है। बता दें कि तबीयत को देखते हुए सनी की शूटिंग को रोक दिया गया था। हाल ही में आमिर खान को स्पॉट किया गया एयरपोर्ट पर। बता दें कि आमिर खान जो फिल्मों में अपने परफेक्शन के लिए जाने जाते हैं, जी हाँ, आमिर खान जब भी जाते हैं हर जगह तो उन्हें मिस्टर परफेक्शनिस्ट कहा जाता है। लेकिन आमिर खान की बात करें तो दंगल में फातिमा जो कि एक्ट्रेस हैं, उनकी बेटी बनी थी। खबरें हैं उनसे अफेयर को लेकर। जी हाँ, फातिमा और आमिर के अफेयर की खबरें सामने आ रही हैं। वेल बता दें कि फिल्म दंगल में आमिर की बेटी बनी थी फातिमा, लेकिन इसके साथ ही साथ अभी तक इस पर कंफर्मेशन नहीं हो पाया है। लेकिन खबरों की माने तो आमिर और फातिमा एक दूसरे से शादी भी कर सकते हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा और क्रिकेटर विराट कोहली बी टाउन के सबसे पॉपुलर कपल में से एक हो गए हैं। बता दें कि हाल ही में विराट और अनुष्का को एयरपोर्ट के बाहर स्पॉट किया गया, जहां पर अनुष्का अपने हबी विराट को एयरपोर्ट पर ड्रॉप करने पहुंची थी और अनुष्का ऐसे रिएक्ट कर रही थी कि उन्हें विराट को छोड़ने का मन ही ना हो। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि कभी वो विराट को किस करती हुई नजर आ रही हैं तो कभी विराट कोहली को वो हग करते हुए नजर आ रही हैं। वेल, बता दें कि एयरपोर्ट के बाहर जो ये नज़ारा देखने को मिला वो वाकई देखने लायक था। विराट कोहली और अनुष्का शर्मा की जो ये फोटो है जहां पर वो रोमांटिक अंदाज में नजर आ रहे हैं, ये फोटो बी टाउन में चर्चाओं का विषय बन चुकी है।
हाल ही में एक्ट्रेस लीना जुमानी पहुंची केश किंग गोल्ड के रेड कारपेट अवार्ड्स पर। यहाँ पर लीना जुमानी लग रही थी काफी खूबसूरत। कल बता दें कि लीना जुमानी आजकल चर्चाओं में है माया 2 वेब सीरीज को लेकर, जहां पर लेस्बियन लव स्टोरी को दिखाया गया है। उनके अपोजिट है प्रियल गौर। बता दें कि जो उन दोनों की वेब सीरीज है वो काफी पसंद की जा रही है, जहां पर वेब सीरीज में इन्होंने बहुत ही बोल्ड और इंटीमेट सीन्स भी दिए हैं। फिलहाल देखिए लीना का लुक। काजोल बॉलीवुड की सबसे चुलबुली और बड़बोली एक्ट्रेस में से एक मानी जाती हैं। काजोल और अजय देवगन बॉलीवुड के एक ऐसे कपल है जो एक दूसरे के साथ काफी मस्ती करते हुए भी दिखाई देते हैं, लेकिन इनके अपोजिट इनके बच्चे हैं जो कि मीडिया और लाइमलाइट से जरा दूर रहना पसंद करते हैं। बता दें कि काजोल की मूवीज के फैन जो कि पूरी दुनिया इनकी दीवानी है, तो वहीं आप ये बात जानकर हैरान रह जाएंगे कि न्यासा काजोल की फिल्मों को देखना बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। काजोल ने एक इंटरव्यू में इस बात का खुलासा किया कि न्यासा उनकी फिल्में देखना पसंद नहीं करती है। इसके पीछे की वजह है कि न्यासा को हमेशा ये लगता है कि उनकी मां काजोल हमेशा रोने धोने और दुख वाली फिल्में करती हैं और न्यासा को ऐसी फिल्में देखना जरा भी पसंद नहीं है। जानकारी दे दें कि न्यासा अभी आउट ऑफ इंडिया पढ़ाई कर रही हैं सिंगापुर में।
वेल, ये था आज का हमारा खास प्रोग्राम जिसमें आपने देखा उन खबरों के बारे में जिन्होंने बी टाउन में बस क्रिएट कर रखा है। वेल, आपको बता दें कि बॉलीवुड में तमाम तरह की खबर आती रहती है जिसमें आए दिन कोई ना कोई बात सामने आती है। जिस तरह से आपने देखा abhishek bachchan की फिल्म मनमर्जिया जो कि कमबैक फिल्म है कि किस तरह से इस पर चीज़ें फिर से भारी पड़ने वाली हैं। लेकिन don't worry, अगर abhishek bachchan कमबैक कर रहे हैं तो साथ ही साथ अभी फिल्म का आना बाकी है, तो पहले से कोई डिसीजन लेना बड़ा ही गलत हो सकता है। तो ये था आज का शो बॉलीवुड बस, जिसमें हमने आपको दिखाया बी टाउन की उन खबरों के बारे में जिन्होंने शोबिज में बस क्रिएट कर रखा है। और साथ ही साथ कल फिर लेकर आऊंगी बॉलीवुड बस। लेकिन सोचिए, अगर आपको किसी सेलिब्रिटी के बारे में जानना है या आप भी हमसे जुड़ी हम कोई खबर जानना चाहते हैं या बी टाउन से जुड़ी कोई खबर हम तक पहुंचाना चाहते हैं, आप हमें कमेंट के जरिए बता सकते हैं। कमेंट करें तो इस प्रोग्राम में हम शेयर करेंगे। लेकिन इसके अलावा
आप मेल भी कर सकते हैं next9newscomment@gmail.com पर, जिसमें आप अपना नेम, नंबर और मैसेज हम तक पहुंचा सकते हैं। लेकिन फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और for more update please like and subscribe us.